गड़ी करीब आती जारी है जब देश में वैक्सिनेशन की शुरुआत हो जाएगी देश भर में टीक कराना अभियान के लिए तैयारी पूरी हो चुकी है दिल्ली में भी विशेश इंतजाम किये गए है खत्म होने वाला है इंतजार कोरोना के खिलाफ शुरू होने वाला है महा यद दो दिन का इंतजार देश बेखरार करीब साल भर बाद अब निराशा के बादल छटने लगी है कोरोना वैक्सिन के रूप में नई उमेद नजराने लगी है हिंदोस्तान के होसले उडान भर रहे हैं वो वक्त बेहत करीब है जब करोना वाइरस को जड़ से मिटाने की मुहिम का आगाज होने जा रहा है आज भारत एक नहीं बल्कि दो मेड इन इंडिया करोना वैक्सिन के साथ मानवता की सुरक्षा के लिए तयार है दुनिया की फार्मसी होने के नाते दुनिया के हर जरुरत मन तक जरुरी दवाएं पहुचाने का काम भारत ने पहले भी किया है और आज भी कर रहा है भारत का टी का करण अभियान देश का सबसे बड़ा अभियान बनने जा रहा है ऐसे में पूरा देश कमर कश चुका है सभी राज्यों में तयारियां पूरी हो चुकी है पहले फेस के लिए वैक्सीन के लागो डोस की सप्लाई हो चुकी है अब इंतजार है रोल आउट प्लान पर अमल का दिल्ली भी पूरी तरह मुस्तायद है वैक्सीन लगने का काम शिरू होने जा रहा है इसके लिए दिल्ली सरकार ने अपनी सारी तयारियां कर ली है दिल्ली सरकार और दिल्ली के लोग वैक्सीनेशन के लिए पूरी तरह से तयार है आज सुभे ही मैंने अपनी टीम के साथ सारी तयारियों का जायजा लिया सभी तयारियां पूरी कर ली गई है और सभी टीम्स लोगों को वैक्सिन लगाने के लिए तयार है दिल्ली को अब तक कोविट वैक्सिन की 2,74,000 डोज मिल चुकी है कोविट वैक्सिन और कोविट शील्ड की खेप 12 और 13 जनवरी को दिल्ली लाई गई केंदर सरकार से हमें अभी तक 2,74,000 वैक्सिन की डोज मिली है जैसा कि आप जानते हैं कि एक वैक्ति को 2 डोज लगेंगी और 10 पर्सेंट एक्स्ट्रा देती है केंदर सरकार तूट फूट और उन चीजों के लिए तो ये जो 2,74,000 हमें वैक्सिन मिली है अब 16 जनवरी को आयोजित महा अभियान का मौका है उसके लिए केजरिवाल सरकार ने दिल्ली में 81 सेंटर बनाए है एक सेंटर पर रोजाना 100 लोगों कुर्टी का लगाया जाएगा यानि एक दिन में राजगानी में 8,100 लोगों का वैक्सिनेशन होगा शुरुआत में हम 81 सेंटर पर शुरू कर रहे हैं इसको बढ़ा के कुछ दिन में 175 सेंटर कर दिये जाएंगे और उसको बढ़ा के कुछ दिनों के और बाद 1000 सेंटर पूरी दिल्ली में वैक्सिनेशन के लिए तयार किये जा रहे हैं दिल्ली में कुरोना का ग्राफ तेजी से भागने लगा था लेकिन केंद्र सरकार की पहल और केजरीवाल सरकार की कोशिशों के बाद इसमें तेजी से गिरावट आई है राजधानी में संक्रमन का कुल आंकड़ा 6,30,000 तक पहुँच चुगा है हाना कि फिलाल एक्टिव केस की संख्या 2,991 रह गई है उमेद है कि वैक्सिनेशन के शुरुवात के बाद हाला पूरी तरह काबू में होंगे पिछले एक साल से कोरोना की वज़े से सब लोग बहुत जादा परेशान हैं बहुत साथ जादा तकलीफ में हैं और इन वैक्सिन के आजाने के बाद मैं उमीद करता हूँ भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि अब लोगों को अंत में वैक्सिस से करोना से मुक्ति मिलेगी अपने दिल्ली को भी मुक्ति मिलेगी देश को भी मुक्ति मिलेगी दुनिया को भी मुक्ति मिलेगी देश भर में वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरीय पीम बात करेंगे स्वास्तिकर्मियों से उनके विचार जानेंगे दिल्ली के लेंज़ेपी एस्पताल में इसकी पूरी तैयारी हो चुकी है इस वक्त हम लोक नायक जय प्रकास अस्पताल में मौजूद हैं और आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं जहां पर टीका करण होगा और वेक्सीन जैसे यहां पहुचेगी किस तरह से टीका करण को अंजाम दिया जाएगा इसकी जलक सबसे पहले हम आपको दिखा रहे हैं यह व मजबूर इंटरनेट सुषिदा भी हो और ऐसी सिती में यहां पर वाइफाई इंस्टॉल किया जा रहा है हाले कि अस्पताल में पहले सही वाइफाई इंटरनेट की सुषिदा की और यह देखिए सामने आप देख पा रहे हैं यह जो पूरा रूम है यह वैक्सीन रूम है यहां पर वैक्सीन लगाई जाए राजीव गांधी सुपर स्पेशल्टी अस्पताल में सभी वैक्सीन को रखा गया है 16 जनवरी को ही यहां से सभी वैक्सीनेशन सेंटर पर टीके पहुचाये जाएंगे देश भर में पहले चरण में सबसे पहला डोज स्वास्थ कर्मियों को लगाया जाना है ताकि कुरोना के खिलाफ महायुद्ध का शानदार आगाज हो सके दिल इसे पंकजयन के साथ आज ही तक्दर हो प्रदानमंत्र नरिंद्ध मोदी खुद 16 जनवरी को कुरोना वैक्सीनेशन के महाभ्यान के शुरुवात करेंगे इसी दिन कोविन एप भी वो लॉंच करेंगे कुरोना के खिलाफ लडाई में ये दिन एतिहासिक साबित होने सप्लाई पूरे देश में की जा चुकी है पुने और हैदराबाद से कोविशील और कोवैक्सीन की डोज तमाम शेहरों में कोहचाई जा चुकी है 16 जनवरी को प्रदानमंत्री वीडियो कॉन्फरिंसिंग के जरिये इस अभ्यान का शुभारम भी कर देंगे दो दिन पहले ही प्रदानमंत्री ने सभी राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ वर्चूल बैठक की उनमें वैक्सिनेशन के रोल आउट प्लान पर चर्चा की पीम मोदी ने बताया कि कैसे तीन करोण स्वास्थ कर्मियों और फ्रंट लाइन वर्कर्स को टीका लगाने के प्लान पर अमल किया जाएगा जो जो चीज हम तैयार करें उसको जड़ा इंप्लिमेंट करें और हमें आगे अब कोई बढ़े नहीं इसकी चिंदा जुरू करनी होगी कोई नई गड़बड़े नहीं हो आपता के गहरे संग समंदर से हम निकले हैं यह मान के चले इत्रा बड़ा देश दुनिया मानती द आएगा आपता के गहरे समंदर से हम निकल कर हम किनारे की तरफ बढ़ रहे हैं जिन दो वैक्सीन के साथ इस अभ्यान का आगाज हो रहा है उन्हें को वैक्सीन और कोवी शील्ड शामिल है देश के लिए गवरों कपल है कि दो दो वैक्सीन के रूप में में इंडिया की का काम्याबी का पर्चम दुनिया में लहरा आएगा सरकार ने सुदेशी को वैक्सीन की 55 लाक डोस का ओडर दिया है और कोवी शील्ड की 11 लाक डोस का ओडर दिया है इन दोनों वैक्सीन से ही 16 जनवरी को टीका करन की शुरूआत होने जा रही है अब सिर्फ शुक्रवार का इस दिन बाकी है शनिवार से टीका लगना शुरू होगा उसी दिन पीयम कोवीन एप भी लॉंच करेंगे जो टीका करन अभियान के लिए बनाया गया है इसी एप के जरिये टीका करन के लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा इसी पर वैक्सिनेशन की पूरी जानकारी प्रिटन के नए कुरोना स्टियन से तनाओ के बीच वैक्सिनेशन मोहिम शुरू होने से देश को राहत मिल सकती है स्वास्थ मंत्राले के मताबिक नए कुरोना वाइरस से देश में पीलतों की संख्या 109 हो गई है 16 जनवरी को मेगा आयोजन होगा दुनिया भी हिंदुस्तान पर उम्मीद भरी नजरे टेकाय हुए है ब्रजील ने तो अपने दो विशेस विमान भी रवाना कर दिया है ताकि 20 लाग को विशिल्ड की डोज सीरम इंस्ट्यूट से भीजी जा सकी दिली से गीता मोहन और मिलन शर्मा के साथ आज तक बेरा और आए आपको ग्राउन पर ले चलते हैं आपको दिखाते हैं कि किस तरह के इंतिजाम हो रहे हैं 16 जनवरी को जो एक बड़ा ठीक करन अभियान चलने वाला है उससे लेकर तयारियां सरकारों की क्या है लखनाउसे कुमार अभिशेक हमारे साथ मौजूद है और पटना से रोईद सिंग हमारे साथ जुड़ गया है रोईद पहले आपका रुख करते हुए क्या तयारियां हैं सरकार की आपके तयारी जो है सरकार ने पूरी कर ली है और पहले चरण में सारह पांच लाख जो कोवी शील्ड के डोज है वो पटना पहुंच चुके हैं और पटना नहीं नहीं पहुंच चुके हैं बलकि तमाम जिलों में उसके पहुंचाया जा चुका है ताकि 16 जनवरी से जब ये टीका करन का कारिकरम शुरू हो तो जो भी जरूरतमन लोग है यानि कि स्वास्त कर्मी उन्हें सबसे पहले टीका दिया जा सके और बिहार में 300 केंद्रों पर जो है टीका करन का कारिकरम शु कि तीस हजार लोगों को रोजाना ये वैक्सीन लगाया जाएगा और इस हिसाब से अगर चले तो पंद्रह से सत्रह दिन में जो बिहार में तक्रीबन पांच लाख स्वास कर्मियों ने कराया है उन सभी को जो है ये टीका मिल पाएगा तो अपने तरीके से सरकार ने दावा किया है सारी तैयारिया पूरी हो गई है ड्राइरन भी हो चुका है दो दो बार तो अब सबको इंतिजार है 16 जनवरी का जब ये विश्व का सबसे बड़ा ठीका करन का कारिक्रम जो शु दिये जाएंगे कैसे मेडिसिन को स्टोर किया जा रहा है ये ऐसे सवाल ने जो इस वक्त सबके जहन में है देखे उत्तर प्रदेश चुकी सबसे बड़ा राज है और यहाँ पर सबसे ज़्यादा हेल्थ वरकर्स हैं जिनको इसमें पूरे कवर किया जाना है इसलिए बहुत ही व्रहद योजना बनाई यूपी सरकार ने और तीन फेज का ड्राइरन किया गया कैसे टीका करन किया जाएगा उसकी पूरी प्रेक्टिस की गई जो लोग उसमें इन्वाल्ड रहेंगे उनको बकादा ट्रेनिंग दे करके उन जोगों पर तीन बार ड्राइरन किया गया उससे साफ हुआ कि इस पूरे प्रोसेस में वो लोग पूरी तरह से एक्क्विप्ड हैं उसके बाद यहां पर 51,000 पहली फेज में जो 51,000 हेल्फ वरकर्स हैं उनको ट्रेका करन किया जाएगा और उनका रेजिस्टेशन बकादा किया जाएगा है उनको इडिंटिफाइग किया जाएगा है और डॉक्टर्स की टीम है एक्सपर्स की और जो एंटी डोट होती है जो एंटी एलर्जिक होती है जो किसी भी वैक्सीन को के के दुश्प्रभाव को रोकने में कामयाब होती है ऐसी दवाईयों का भी अच्छा खासा उत्रप्रदेश में स्टॉक गया गया है पहले ये था कि पूरे उत्रप्रदेश में करीब 850 सेंटर्स बनाए जाएंगे लेकिन अब सवा 300 सेंटर्स जो यूपी में है बनाए जाएंगे और उसके अलावा लखनवु में 11 जगों पर ये होगा जिसमें बलरामपुर हास्पिटल, PGI, KGMU और सहरा हास्पिटल के नाम भी शामिल हैं और उनको पूरी तरह से त्यार कर लिया गया है तो अब शुरुवात इस बात की है बस कि प्रधानमंति ने अधर से शुरुवात करें और उसके बाद यहां पर ठीका करन अभ्यान शुरू हो लेकिन एक और अहम बात है कि उत्तरप्रदेश में सबसे जादा जारा लाख टीके लगने हैं हेल्थ वरकर्स को जिसमें से नौ लाख लोगों को लगने है और उनका चरणबद तरीके से जो रेश्टेशन है वो करवाया गया इस सोला तरीक को लगने के बाद अगले शुक्रुवार को और फिर से यहां पर अभ्यान चला जाएगा और इस दिल्ली से पॉल्मी भी जुड़ गई है हमारे साथ पॉल्मी आज तो मुक्य पंत्री अर्विन केजिवाल ने प्रेस कॉंफरेंस भी की जिसमें उन्होंने जानकारी दी कि उन्होंने अब तक क्या इंतजाम किये हैं एक क्या सी जगपे सेंटर्स बनाए गए गए है और ड तो जिस बात का जिकर हम यहां पर कर रहे थे कि दिल्ली सरकार ने आज मुक्य मंत्री केजिवाल की तरफ से प्रेस कॉंफरेंस हुई और बताया गया कि कैसे यह पूरी प्रक्रिया चलेगी लेकिन सिर्फ ऐसा नहीं कि हिंदूस्तान में देखा जा रहा है बलकि पूरी लोट रहे हैं नमस्कार मैं हूं अंजना ओमकश्यप अमें उमीद है यह वीडियो आपको पसंद आया होगा लेटेस्ट खबरों के लिए यूँ ही देखते रही आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले